हलो नमस्का किसी जागरण से मैं सुरेश कुमा कुछ वाहा कामपुर्दिया उत्तर प्रडश से आज मैं आप लोगों को जीवा मिरत के बारे में जनकारी दे रहे हैं बाई साम हैं आपको बताएंगे कि जीवा मिरत किसानों के लिए कैसे वर्दान साबित हो रहा है और यह व अब आप चेत्री बनतारी जीवा अमरत तयार किया यह था पौदावी पॉस्तिक पावनी और इसमें जो है देशी गाय का ताजा गोवर 10 किलोग्राम गोमूत्र है 10 किलोग्राम देशन आता का दाल 2 किलोग्राम पुराना गोड़ है 2 किलोग्राम पीपन ब्यक्ष के तयार करने की विदिये 200 लीटर पाने में गोल कर बनाया गया संत्रत गोल प्योंक विदिये एक से साथ दिनों के पच्छाब हजारे में डालकर कुमारे दोवारा पौद में छड़काव किया जाता है जिससे हमाई पौदे हश्ट पुष्ट और घ्रोथ करते हैं तोटल हमा साला प्यंतरगत आज पहनिवार आप लोग आये हैं देख भी रहे हैं जो भी है आपको समझ में आ रहा है और हमारे यहां कोई भी कहीं से भी आ रहा है पौदा भी अपना हश्ट पौदा लेके जाए लगा है ज्यादा ज्यादा पौदे लगा और यही हमाई एक कामना रह जारी है आंगे नमबर लिखा हुआ है इसा थोड़ा आप दिखाए कैसे बना हुआ है आपके आपके यह हमारा भूल है इसको पांस दिन हो गए हैं इसको और लगबग यह अब कल मेरा पढ़ाएगा जो देखिए भूल तैयार है अब लिए पौदर में डाल दिया जाएगा जैसे इसको एक चक्र में यह चलता रहता है इस से जो पुसल त्यार होती है अग्दम जैवीक और कैमकल रहीत होती है केमकल रहत होती है और वादे भी अस्पूश रहते हैं जिनके दो ड्रम में त्यार किया गया है इससे हमारे पौदे भी स्वस्त रहते हैं और हम भी स्वस्त रहते हैं हम लोग जो पौदे को खिलाएंगे वही हमको खाने को मिलता है अगर में पौदों को अम्रत खिलाएंगे तो हमको अम्रत रूपी फल ही मिलेंगे अनाज मिले तो किसान बाजों से यन रोद है कि जीवा मरत बना कर वह भी फिर यह अपकास्ट अपने घर के ही प्रोड़क्टों से बना सकते हैं बंजात त्यार हो जाता है और कोई भी कास्ट अधिक नहीं समें होती है और इससे बारी पसल बहुत ही अच्छी और केमकल रहीत होती है कर दो कर दोसा है